नमस्कार साथियों, मुसाशी परिवार में आपका स्वागत है आईए हम आपको अपने मुसाशी परिवार की अब तक के सफर की छोटी सी जलग दिखाते हैं भारत में हमारी शुरुआत सन 2002 में हुई और श्रीमान के यामा नामी हमारे पहले मैनेजिंग डारेक्टर थे जिनका कारेकाल एप्रिल 2002 से मार्च 2007 तक रहा तथा उन्होंने यहाँ पर दिखाई दे रही टीम कार नेतितु किया नवंबर 2003 वह एक ऐसा महत्रपून गौरो में दिन था जब हमने अपना पहला कंसाइनमेंट अपने पहले कस्टमर हॉन्डा मोटर साइकल्स एंड स्कूर्टर्स इंडिया को भेजा दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे दूसरे मैनेजिंग डारेक्टर मिस्टर एम तगावा जिन्होंने टीम का नेतित्व एपरिल 2007 से मार्च 2010 तक किया और इनके कारेकाल के दौरान नेवेंबर 2008 में फर्स्ट एनमसी सरकल की सफल शुरुवात हुई आपसी सुहाद्र को बढ़ाने के लिए हमने दिसंबर 2009 में ESIC कैंप का आयोजन किया और इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हमने मार्च 2010 में मुसाशी परिवार मिलन समहारों का आयोजन किया इसमें अलग-अलग खेल प्रतियोगिताओं को भी शामिल किया गया दोस्तों इसके बाद हमारी टीम को अपने तीसरे मैनेजिंग डिरेक्टर मिस्टर एक्स सायतों की लीडर्शिप का सुभाग्य प्राप्थ हुआ इन्हों ने एप्रिल 2010 से मार्श 2013 तक टीम की अगवाई की और इसी दोरान फरवरी 2012 में हमने बैंगलोर प्लांट का भूमी पूजन किया दोस्तों समय समय पर हमें हमारी टीम के बहतर प्रदर्शन के अनुसार अलग अलग कस्टमर्स के द्वारा पुरस्कृत किया गया है हमारे फोर्थ मैनेजिंग डिरेक्टर मिस्टर के हौरिवे जिन्होंने एप्रिल 2013 से मार्श 2015 तक टीम का पत प्रदर्शन किया और इन्ही के नेतित्व में जून 2013 में बैंगलूरू प्लांट का उधिगाटन किया गया और नवंबर 2013 में पहली बार जीटियम की मेजबानी बैंगलूरू टीम ने की दोस्तों हमारी टीम के अथक प्रदर्शन की बदालत अप्रिल 2014 में हमें सुजूकी मोटर साइकल्स इंडिया ने स्पेशल सपोर्ट आवार्ड से सम्मानित किया आपको यह जानकर हर्श होगा कि हमारी टीम एप्रिल 2015 से अभी तक मिस्टर M. माइदा के नेतित्व में आगे बढ़ रही है दोस्तों इन ही के नेतित्व में हमारी टीम ने एप्रिल 2015 में 11 वर्ड कन्वेंशन में प्रथम स्थान प्राप्त किया और हमने मार्श 2016 में एक भेतरीन कदम उठाते हुए अंतर राष्ट्रिय महिला दीवस का आयोजन किया दोस्तों आपको जानकर अत्यंत हर्श होगा कि हमारी टीम को जुलाई 2016 में मारुती सुजुकी इंडिया द्वारा कॉलिटी परफॉर्मेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया और सेप्टेंबर 2016 में एशिया रोड चैंपियनशिप की टीम ने पहली बार मैप आईडी का दौरा किया हमारी परंपराओं को आगे बढ़ाते हुए हमने मुसाशी परिवार मिलन सम्मारू और मुसाशी प्रिकेट लीक का आयोजन किया हमें बताते हुए यह हर्श होता है कि हमने नवंबर 2016 में पहली बार एशिया जीटियम की मेज़बानी की दोस्तों मुसाशी परिवार में एक नया अध्याय जोड़ते हुए हमने दिसंबर 2016 में पहली बार फैमली प्लांट विजिट का आयोजन किया जून 2017 में EWS मोटर्स को अपना पहला कंसाइनमेंट भेशते हुए हमने एक नया कीर्तिमान स्थापित किया दोस्तों यह सफर यहीं खतन नहीं होता है यह एक शुरुआत है नई मंजिले और नए मुकाम हासिल करने की One team go for number one